ओके, अभी आपको मैं कनेक्ट कर रहा हूँ प्रदीप सावंत से। ओके, आप अपनी स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाइए, वो आपसे क्वेश्चन करेंगे, जवाब दीजिएगा।
हाँ सर।
आपने ऐसा कुछ नहीं किया, फिर आपके नाम से कोई ये तीन अकाउंट कौन ओपन कर सकता है, मुझे ये बताइए। बिना आपके नॉलेज के, बिना आपके गए हुए ये सब कुछ नहीं किया जा सकता। ये सब अकाउंट आपने ही बेचे हैं पैसे के लिए।
digital arrest, इसके बारे में हम काफ़ी बार बात कर चुके हैं और कितना ज़्यादा स्कैम हो चुका है कई इनोसेंट लोगों के साथ में, वो हमको बड़े अच्छे तरीके से पता है। हालांकि इंडियन लॉ के अंदर, इंडियन कानून के अंदर digital arrest जैसी कोई चीज़ होती नहीं। भैया पुलिस को अरेस्ट करना होगा, आपके घर में आएगी, फिजिकली अरेस्ट करके जाएगी अगर आपने कोई क्राइम किया होगा तो। और उसके बाद में भी कोर्ट कचहरी ये सारे मामले तो खैर चलते रहते हैं। लेकिन ये जो digital arrest वाले स्कैमर्स होते हैं, इन्होंने कई सारे लोगों की ज़िंदगी भर की जमा पूंजी लूट ली है और उनको एक मेंटल हरेस दी है और कईयों को तो 3 दिन तक के लिए मतलब घर के अंदर बंद रख दिया कि भैया तू बाहर नहीं निकलेगा। और कईयों के तो 7-7 दिन, मतलब हफ्ते भर वो घर से बाहर नहीं निकले हैं, क्योंकि उनको लगता है कि पुलिस ने हमें सही में अरेस्ट कर लिया है और ये हाउस अरेस्ट जैसा ही कुछ होता होगा। लेकिन भैया हाउस अरेस्ट भी कोर्ट में डिसाइड होता है कि इनको जेल में भेजना है या हाउस अरेस्ट करना है, वो सारी बातें वहीं होती है। लोग इतने ज़्यादा सीधे होते हैं या इतने ज़्यादा घबरा जाते हैं कि भैया सामने वाले ने वर्दी में वीडियो कॉल क्या कर दी, ये तो गनी भाई बन जाते हैं। जैसे वो बोलता है ना फिल्म में डायलॉग कि भैया जब जिस दिन सच्चा पुलिस वाला देखेगा पैंट, यहाँ पर फेक पुलिस वाला देखते ही पैंट गीली हो जाती है।
गीली हो जाएगी तेरी।
कहाँ गीली हुई?
कई सारे लोग इसके अंदर फंसे भी हैं। अब यहाँ पर फंसाने के तरीके कई सारे होते हैं और अलग अलग तरीके होते हैं कि भैया आपके पार्सल के अंदर इलीगल चीज़ है, ड्रग्स है, आपका हवाला से कनेक्शन है, आपका आधार कार्ड कहीं पर यूज़ किया जा रहा है, आपका नाम, आपका एड्रेस, मोबाइल नंबर, ये सारी चीज़ें फिर पूछी जाती हैं और उसके बाद में घबरा के बंदा बता रहा होता है, फिर उसी को इन the end use किया जाता है। यहाँ पर पहली वीडियो के अंदर आप देख रहे हो संतोष पाटिल, जो कि एक नकली पुलिस वाले के सामने कुछ इस तरीके से हाथ जोड़ के खड़े हैं जैसे कि कोई असली पुलिस वाला उनके सामने खड़ा है और वही क्रिमिनल है। इन्होंने पता नहीं कोई चोरी कर दी, क्या कर दिया, किसी का मर्डर कर दिया, इस तरीके से हाथ जोड़े खड़े हुए हैं। जबकि जो कर देते हैं वो भी आजकल ऐसे खड़े नहीं होते, वो भी चौड़े में इंटरव्यू दे रहे होते हैं कि मैंने ये किया, इस तरीके से किया। लेकिन यहाँ पर देखने को ये मिलता है कि इनकी वर्दी, बैकग्राउंड और रूम का सेटअप कुछ इस तरीके से किया जाता है कि भैया लगे सामने वाला पुलिस वाला है और इसी के साथ साथ बुलाया भी ऐसे जाता है कि ऑफिसर अंदर आओ। इस तरीके से बातें होती हैं कि भैया सामने वाला जो विक्टिम है उसको सच में लगता है कि भैया असली पुलिस वाले से पाला पड़ गया है और अब तो भैया मैं गया, जेल गया।
Okay, Pradeep Sawant, Pradeep Sawant coming.
जय हिंद। इस व्यक्ति के one side video call record करो as per the protocol. Okay okay, अभी आपको मैं कनेक्ट कर रहा हूँ प्रदीप सावंत से। ओके, आप अपनी स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाइए।
हाँ सर।
वैसे तो आज तक हमने कभी भी वीडियो देखी नहीं थी कि digital arrest किस तरीके से होता है और ये स्कैम किस तरीके से किया जाता है, लेकिन एक्स के ऊपर विजय पटेल ने इसका पूरी तरीके से खुलासा किया है, क्योंकि उनके साथ में कोई स्कैम करने की कोशिश कर रहा था और उनको ऑलरेडी पता था कि ये स्कैम ही है, जिसकी वजह से उन्होंने रिकॉर्ड किया और इन the end finally अब हमारे पास में वीडियो है जो कि हम देख सकते हैं कि भैया इस तरीके से होता है digital arrest. सो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको ओवरव्यू दे दूँ कि इनको सबसे पहले कॉल आती है ट्राई की तरफ से एक अननोन नंबर से, जो कि ट्राई कभी करता नहीं है, तो वो भी एक स्कैम कॉल ही थी जहां पर वो कहते हैं कि हम टेलीकॉम रेगुलेटरी ऑफ इंडिया से बोल रहे हैं, आपका सिम कार्ड यूज़ किया जा रहा है लड़कियों को छेड़ने में, फाइनेंशियल फ्रॉड में, मतलब आपके आधार कार्ड से कई सारे ऐसे सिम लिए गए हैं जिससे इस तरीके के काम हो रहे हैं, जिसकी वजह से आपके आधार कार्ड से लिंक सभी सिम कार्ड बंद किए जाएंगे, जिसमें ये वाला नंबर भी है जिससे आप बात कर रहे हो, और कोई भी नंबर होगा तो वो सभी ब्लॉक हो जाएंगे आने वाले 4 घंटों के अंदर। जिसके बाद में इनको कहा जाता है कि अब आप तुरंत ही लखनऊ पुलिस स्टेशन चले जाओ या फिर उनसे वीडियो कॉल पे बात कर लो, और फिर इनके पास में लखनऊ पुलिस का नंबर आता है और उसके बाद में वीडियो कॉल स्टार्ट होती है कुछ इस तरीके से।
ये रिकॉर्डिंग चालू।
हेलो
Hello sir.
या विजय,
Yes sir.
तो ये वेरिफिकेशन पॉलिसी हमने आपको वेरीफाई कर लिया है, तो अभी मैं आपको स्टेटमेंट लाइन से कनेक्ट करूंगा। वहां पर मुझे बताइए क्लियर टू क्लियर आपके साथ हुआ गया है और उसके बिहाफ पे आपके आधार कार्ड मिसयूज की कंप्लेंट रजिस्टर की जाएगी और आपको यहाँ से कंप्लेंट कॉपी प्रोवाइड की जाएगी। ओके, सो आप मेरे साथ लाइन पर रहिए।
ठीक ठीक
सो अभी आप कहाँ पर, अपने घर पे हैं या ऑफिस में हैं, कहाँ पर हैं?
सर, मैं ऑफिस आ गया हूँ।
ऑफिस आ गए हैं।
हाँ।
ओके ओके ठीक है। एज उम्र
एज मेरी 37 है सर।
37 है। आप सिंगल है, मैरिड है?
हाँ, मैरिड हूँ सर।
मैरिड है, ओके ठीक है। तो आप ये बताइए, आपको फोन कहाँ से आया था और क्या बताया उन्होंने, सबको डिटेल बताइए हमें।
सो इस कन्वर्सेशन में बेसिकली ये इनसे ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी लेने की कोशिश कर रहे हैं कि अपना आधार कार्ड बताओ, नंबर बताओ, नाम बताओ, सिंगल हो, मैरिड हो, क्या करते हो, क्या नहीं करते, किसकी कॉल आई थी। तो ये बताते हैं कि ट्राई की तरफ से कॉल आई थी, इस तरीके से बताया जा रहा है कि मेरे सिम कार्ड बंद होने वाले हैं और कई सारे मेरे आधार कार्ड को यूज़ करके सिम लिए गए हैं तो वो भी मिसयूज़ किए जा रहे हैं फाइनेंशियल फ्रॉड के अंदर, लड़कियाँ छेड़ने के अंदर, और इस तरीके से कई सारे क्राइमों में मेरा आधार कार्ड लिंक हो रखा है, तो उसके बारे में बताया जाता है। और जहाँ पर पुलिस वाला थोड़ा सा लाउड बात करता है, मतलब वो दिखाने की कोशिश करता है कि भैया मैं थोड़ा सा सख्त पुलिस वाला हूँ, मैं सिंगम हूँ और मेरे सामने अगर इधर उधर तू तड़ाक वाली बात की तो मैं फटाक से थप्पड़ मार दूंगा फ़ोन में से ही। तो इस तरीके की टोन रखी जाती है, लेकिन ये टोन तो कुछ भी नहीं होती है जो आगे चल के बनाता है ये पुलिस वाला। तो यहाँ पर इनसे कहा यह जाता है कि भैया आधार कार्ड कहाँ कहाँ पे दिया था, उसके बाद में गाइडेंस दी जाती है इनको कि आधार कार्ड कभी भी ऐसे देना नहीं चाहिए, जब भी दो तो।
करना है कि कभी भी आप अपने आईडी कार्ड का यूज करेंगे तो सबसे पहले उस जेरॉक्स कॉपी पर अपना साइन करेंगे, उस दिन का डेट मेंशन करेंगे, किस पर्पस के लिए यूज कर रहे हैं पर्पस भी मेंशन करेंगे।
हम्म। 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 पक्का सर।
कई सारे ज्ञान की बातें करता है जो कि आमतौर पे पुलिस वाला इतनी डिटेल में तो नहीं करेगा, भैया हमें और भी केस सॉल्व करने हैं तो निकल यहाँ से।
ये मेरे पास जो डीआरआई डिपार्टमेंट की तरफ से एक लेटर भेजा गया है जो मैं आपको भेज रहा हूँ, आप इसको रीड कीजिए।
अच्छा, ये mister Fayaz Khan reporting on behalf of 17 complaint regarding illegal advertisement and harassing text in Kailashpuri. ये सर सरनेम इसमें गलत लिखा हुआ है, गजेरिया लिखा हुआ है कुछ।
गजेरिया, गजारिया तो लिखा है, GAJARIYA,
हाँ, गजेरा, गजेरा है sir, गजेरा है।
गजेरा है।
हाँ।
लेकिन यहाँ पर क्योंकि ये स्कैमर होते हैं, इनको फेक केस में इसको फंसाना होता है, जिसकी वजह से फिर वो लीगल डॉक्यूमेंट प्रिंट करके भी दिखाते हैं, जिसके अंदर विजय पटेल दिखाते हैं कि भैया मेरा नाम ही यहाँ पर गलत लिखा हुआ है, स्पेलिंग मिस्टेक कर रखी है। लेकिन फ्रॉडस्टर किसी तरीके से उस बात को घुमा फिरा के वहीं पर ले आते हैं और वॉकी टॉकी भी यहाँ पर सुनने में आता है, जहाँ पर
Case, I repeat, this is a national secret case. So the ED department has issued the arrest warrants against this suspect. If this suspect, Gajaria Vijay Jayantilal, rejects or did not give cooperation for the investigation, please inform back to the headquarters and arrest the suspect immediately, officer. Do you copy?
कोशिश ये की जाती है कि भैया पुलिस स्टेशन का एनवायरनमेंट लगे, जहाँ पर बताया जाता है कि भैया क्रिमिनल से लिंक है, मोस्ट वांटेड क्रिमिनल से तुम्हारा लिंक हो रखा है, उसके साथ में तुम्हारे कॉन्टैक्ट कैसे हैं, उसने तो करोड़ों का हवाला कर रखा है, वो तो कई सालों के लिए जेल में बंद है, उसके साथ में तुम्हारा लिंक कैसे। तो इस तरीके की बातें करके इनको और भी ज़्यादा डराया जाता है।
तो अभी हेडक्वार्टर की तरफ से इन्फॉर्म किया जा रहा था, तुमने सुना?
हाँ सर, सुना।
क्या सुना आपने?
सर ये तो काफ़ी बड़े चार्जेस लगा रहे हैं, ऐसा तो कुछ किया ही नहीं मैंने।
तो उन्होंने बताया कि इस आईडी से 3 इलीगल बैंक अकाउंट ओपन किए गए लखनऊ के अंदर। बैंक से आईसीआईसीआई, एचडीएफसी और एसबीआई। तो how to possible 3 illegal bank account open in Lucknow under your name?
हम्म। पता नहीं सर, मैं मतलब सच में नहीं आया हूँ तो।
Most wanted criminal, जब उसको उसके घर से अरेस्ट किया गया था तो 70 लाख रुपए कैश, 27 एटीएम कार्ड, और उन्हें हेडक्वार्टर ने बताया कि आपके नाम से 3 बैंक अकाउंट उसके घर से मिले हैं, आईसीआईसीआई, एचडीएफसी और एसबीआई, जिसमें इलीगल ट्रांजैक्शन किया गया है लखनऊ के अंदर।
सर। सर मैंने तो ऐसे कोई अकाउंट नहीं।
तो आप मुझे ये बताइए, गुजरात में आपने ये 3 बैंक अकाउंट लखनऊ में क्यों ओपन किए?
हाँ सर, मैंने ऐसे कोई अकाउंट नहीं ओपन किया है।
आप गुजरात में हो तो आपके नाम से फिर बैंक अकाउंट ओपन कौन कर सकता है? मुझे ये बताइए, बैंक अकाउंट ओपन करने का क्या प्रोसेस होता है? तो आपने ऐसा कुछ नहीं किया, फिर आपके नाम से कोई ये 3 अकाउंट कौन ओपन कर सकता है? मुझे ये बताइए।
और ये सब पूछने के बाद में अब डरा वरा दिया, इनको लगता है कि डरा दिया अच्छे तरीके से, तो अब इनके बैंक की डिटेल पूछी जाती है कि आप कौन सा बैंक यूज़ करते हो।
कोई third party application, Google Pay, PhonePe, Paytm, Bhim app, Amazon Pay, RuPay, PayPal, ऐसा कुछ?
नहीं नहीं सर।
ये भी नहीं यूज करते यूपीआई?
नहीं सर, यहाँ ज़्यादातर केस में रहता है ना, वो वैसे भी डरते हैं थोड़ा, फ्रॉड वगैरह होता रहता है तो यूज़ ही नहीं किया कभी।
अच्छा, ओके ओके ओके।
हाँ।
आप ये बताइए, आपने इस एसबीआई से लार्जेस्ट ट्रांजैक्शन कितने का किया है?
कितने की यूपीआई ट्रांजैक्शन कर लेते हो, कितना मैक्सिमम अमाउंट आपने डाल रखा है मतलब यूपीआई के थ्रू, मतलब ये जानकारी लेने की कोशिश की जाती है कि बंदे की औकात कितनी है और कितना उससे लिया जा सकता है कि भैया तेरा बैंक बैलेंस कितना है।
लार्जेस्ट तो सर।
तो इस तरीके की बातें कर कुर के फिर भैया एंट्री होती है डीसीपी की कि भैया डीसीपी बात करेंगे, साहब बात करेंगे। अब
सर, मैंने आपको एक मेल ड्रॉप किया था, आपने चेक किया सर?
ठीक है, मैंने वो क्या नाम बता रहा कुछ।
जी सर, विजय
गजरिया गजरिया, हाँ।
गजारिया, जैसा आप कहोगे सर वैसा ही किया जाएगा। ओके, तो सर आप इस केस के,
अरे इसको वारंट को सस्पेंड करो थोड़ी देर के लिए, मैं बात करता हूँ उससे।
ओके सर आप बात कीजिए, क्योंकि आप इस केस को हैंडल कर रहे हैं तो सर आप इसके बारे में अच्छा जानते हैं।
बात करता हूँ।
ओके
कुछ लगता है तो इमीडिएटली करके लाया जाएगा इसे यहाँ।
okay sir,
जो मैं जो फाइनल ऑर्डर और मीडिया ट्रांसफर करो और जो भी वारंट है वो सबमिट करो थोड़ी देर के लिए।
okay okay sir.
चाहिए। हाँ, तो क्या नाम है तुम्हारे? गजरिया।
हाँ सर, हाँ।
क्या उम्र क्या है तुम्हारी?
हाँ, 37 सर।
क्या कनेक्शन है तुम्हारा मोहम्मद इस्लाम मलिक के साथ में?
नहीं सर, मैं तो सर से बता ही रहा था, मैं तो कभी यूपी आया ही नहीं हूँ, ये पता नहीं क्या हो रहा है कुछ।
ग्रेजुएशन किया है।
हाँ सर।
और अभी क्या करते हो तुम? अभी क्या करते हो?
अभी सर हार्डवेयर का बिजनेस है मेरा।
कितने अकाउंट है तुम्हारे बैंक में?
एक ही है एसबीआई में सर।
नहीं है, बेसिकली रिश्वत मांगने की कोशिश की जाती है, लेकिन बात फिर थ्रेट करने पे आ जाती है, गाली गलौज में चली जाती है, जो कि खैर इस वीडियो के अंदर ऐड नहीं कर सकते, जो कि विजय पटेल ने भी नहीं दिखाई है, वो भी उन्होंने छुपाई है। और इन the end वो, क्योंकि भैया इतनी लंबी चौड़ी बातचीत चल रही है, इन the end वो कह देते हैं कि भैया तेरे को जो करना है कर ले, जहाँ से मुझे अरेस्ट करना है कर ले,
हाँ, नहीं क्या बिजनेस करता है बता।
तेरे को क्या? अरे उठा लेना, उठा ले यहाँ, चल लोकल पुलिस को बोल उठा ले।
उठा लूँ?
हाँ उठा ले।
धमकी दे रहा है, हमें धमकी दे रहा है
अरे धमकी जो, हाँ जो समझना है, डीसीपी है ना तू। अरे धमकी समझ जो समझ, उठा ले चल, एक बाप का हो तो उठा ले। और सारे ट्रांजेक्शन मैंने किए हैं, सारे ट्रांजेक्शन मैंने किए हैं, सारा कुछ मैंने किया, चल कर ले जो कुछ करना है कर ले।
तो मुझे अभी बता।
जो मेरा उखाड़ सकता है वो उखाड़ ले। तो इस तरीके की बातें हो जाती है, क्योंकि विजय पटेल को ऑलरेडी मालूम था कि ये स्कैम चल रहा है, तो वो तो इन्होंने बस रिकॉर्ड करने के लिए कि भैया सबको मालूम चल जाए कि इस तरीके का भी स्कैम होता है जहाँ पर इनोसेंट लोग फंस जाते हैं और अपनी ज़िंदगी भर की जमा पूंजी भी दे देते हैं सिर्फ इन फेक digital arrest के चक्कर में, इन फेक केसेस के अंदर, जहाँ पर स्कैम का एक तरीका है जो फाइनली हमें देखने को मिला है कि इस तरीके से बातचीत होती है जिससे कि आमतौर पर लोग डर जाते हैं। सो I think Vijay Patel ने यहाँ पर बहुत ही कमाल का काम किया है कि एटलीस्ट इस वीडियो को पूरी तरीके से रिकॉर्ड किया, जिससे कि हम सभी लोगों को मालूम चला कि इस तरीके से फ्रॉड होता है, जिसकी वजह से आमतौर पे कमज़ोर दिल के लोग डर जाते हैं, जिनको मालूम नहीं होता कि ये स्कैम होता है।